आप देख रहे हैं Diler Purvanchal, आपका हमारे चैनल में स्वागत है। आज हम आपको इस वीडियो में यूपी पूर्वांचल की सबसे दबंग महिला नेत्री के बारे में बताएंगे, जिन्होंने यूपी के बाहुबलियों को चुनाव में धूल चटा दिया। आपको बता दें कि यूपी की सियासत में हमेशा बाहुबली नेताओं का सिक्का चलता रहा है, चाहे वो पूर्वांचल के माफिया डॉन मुख्तार अंसारी हों या प्रतापगढ़ कुंडा के बाहुबली राजा भैया या रमाकांत उमाकांत या बाहुबली डीपी यादव। हरदम यूपी की चुनाव में इन बाहुबलियों का अहम भूमिका रहा है। मगर यूपी की कुछ ऐसी सीटें हैं जहां की राजनीति बाहुबली नेता नहीं बल्कि दबंग महिला नेत्री के इर्द गिर्द घूमती है। आज हम ऐसी पूर्वांचल की तीन सबसे दबंग महिला नेताओं का नाम बताएंगे जिनका उनके सीट पर बड़ा दबदबा है और इन महिलाओं ने बाहुबलियों को चुनाव में धूल भी चटाया है। पहले नंबर पर हम बात करते हैं प्रतापगढ़ की पूर्व सांसद राजकुमारी रत्ना सिंह। प्रतापगढ़ लोकसभा सीट से पूर्व सांसद रह चुकी राजकुमारी रत्ना सिंह ने बाहुबली को चुनाव में धूल चटाया है। आपको बता दें कि राजकुमारी रत्ना सिंह कालांकर राजघराने की हैं। कलांकर राजघराने की राजकुमारी रत्ना सिंह ने उन्नीस सौ छियानवे में प्रतापगढ़ में कांग्रेस की पहली महिला सांसद बनकर इस परंपरा को आगे बढ़ाया। इसके बाद राजकुमारी रत्ना सिंह उन्नीस सौ निन्यानवे में इस सीट से दोबारा चुनाव जीतकर उन्होंने अपना दम दिखा दिया। आपको बता दें कि 2004 के लोकसभा चुनाव में बाहुबली राजा भैया के चचेरे भाई अक्षय प्रताप सिंह ने राजकुमारी रत्ना सिंह को चुनाव में हरा दिया, जिसके चलते राजकुमारी रत्ना सिंह को हार का सामना करना पड़ा। लेकिन राजकुमारी रत्ना सिंह फिर भी आगे बढ़ती गई और उन्होंने 2009 लोकसभा चुनाव में राजा भैया के भाई को चुनाव में पटखनी दे दिया और अपने हार का बदला लिया। आपको बता दें कि राजकुमारी रत्ना सिंह ने अक्षय प्रताप सिंह को हराकर बाहुबली राजा भैया के मंसूबों को कामयाब नहीं होने दिया और उन्होंने बाहुबली राजा भैया को करारा जवाब भी दिया। आपको बता दें कि वहीं पूर्वांचल की सबसे दबंग महिला नेत्री में दूसरा नाम आता है पूर्व विधायक पूजा पाल का। आपको बता दें कि पूजा पाल ने भी यूपी के माफिया बाहुबली को चुनाव में हराकर उन्होंने धूल चटा दिया। बसपा के पूर्व विधायक राजू पाल की हत्या के बाद उनकी सियासत, उनकी विरासत को उनकी पत्नी पूजा पाल ने संभाला। आपको बता दें कि यूपी की इलाहाबाद पश्चिमी सीट से पहली बार पूजा पाल विधायक चुनी गई। इस चुनाव में पूजा पाल ने यूपी के सबसे बड़े माफिया बाहुबली अतीक अहमद के बाहुबल और धनबल को चकनाचूर करते हुए उनके दबंग भाई अशरफ को चुनाव में हरा दिया, जिसकी गूंज पूरे उत्तर प्रदेश में गूंज रही थी। आपको बता दें कि इसके बाद हुए विधानसभा चुनाव में शहरी पश्चिमी सीट से ही पूजा पाल ने अतीक अहमद को भी चुनाव में पटखनी दी और उनको धूल चटाया। आपको बता दें कि अब पूजा पाल इलाहाबाद की एक बड़ी नेत्री मानी जाती हैं और उन्होंने अतीक अहमद को धूल चटाने के बाद से उन्होंने अतीक अहमद का तिलिस्म भी खत्म कर दिया था। पूजा पाल यूपी पूर्वांचल की एक दबंग महिला नेत्री मानी जाती हैं। माफिया बाहुबली को चुनाव में धूल चटाने में तीसरा नाम एमएलसी रामलली मिश्रा का आता है। आपको बता दें कि भदोही के माफिया बाहुबली विधायक विजय मिश्रा की पत्नी रामलली मिश्रा ने भी यूपी के बाहुबली का तिलिस्म तोड़ दिया और उन्होंने चुनाव में हराकर लोगों को हैरान कर दिया। 2016 एमएलसी के चुनाव में मिर्जापुर सोनभद्र में आपको बता दें कि बाहुबली विजय मिश्रा की पत्नी रामलली मिश्रा ने बाहुबली के तिलिस्म को पूरी तरीके से तोड़ दिया। इस चुनाव में रामलली मिश्रा ने बसपा के त्रिभुवन नारायण सिंह को चुनाव में हराया था। आपको बता दें कि त्रिभुवन नारायण सिंह यूपी के माफिया बाहुबली विनीत सिंह के भाई हैं। इस चुनाव में विनीत सिंह ने पूरा दम लगा दिया, लेकिन वह चुनाव नहीं जीत सके। वहीं रामलली मिश्रा ने त्रिभुवन नारायण सिंह को चुनाव में हराकर बाहुबली माफिया विनीत सिंह के तिलिस्म को तोड़ दिया और लोगों को दिखा दिया, जिसके बाद से उन्होंने सभी को दिखा दिया कि वह बाहुबली को चुनाव में हरा दी।
आपको बता दें कि ये तीनों दबंग महिला नेत्रियों ने यूपी के बाहुबलियों का तिलिस्म तोड़ा है और यह यूपी पूर्वांचल की सबसे दबंग महिला नेत्री हैं, जिन्होंने बाहुबलियों को चुनाव में धूल भी चटाया है। आपको ये वीडियो कैसा लगा आप लोग हमें ज़रूर बताएं। अगर आपने हमारे चैनल Diler Purvanchal को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल बटन ज़रूर दबाएं। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।